नमस्कार दोस्तों, फैक्ट फाइल्स में आपका स्वागत है किसी गाउं या सहर में एक या दो जोड़े जुडवा बच्चे हों तो कोई हैरानी वाली बात नहीं लेकिन किसी गाउं में अगर पैदा होने वाले सबी बच्चे जुडवा हों तो शायद ये बात हैरान कर सकती है कोडिन ही गाउं अपनी खास बज़े से पहँचान बनाए हुए है इस गाउं में सबसे ज़्यादा जुडवा बच्चे पैदा होते हैं अरब सागर के 30 से 18 किलोमीटर की दूरी पर केरल के मलापुरम जिले में बसा है कोडिन ही गाउं इस इलागे की अपनी एक अलग पैचान है यहां जुडवा बच्चे पैदा होने का चलन आम है 2000 की आवादी वाला ये गाउं अब अंतर राष्टी नकसे पर है क्योंकि विबिन्र देशों की सोध करता यहां आकर जुडवा बच्चों के पैदा होने का रहस से पता करने की कोशिश कर रहे हैं वैसे तो यह मुसलिम बहुल इलाका है मगर दूसरे समुदायों की संख्यावी 20 पृतिसत है इसमें अनुसुचित जन्जाती के लोग भी शामिल हैं इस गाउं में घर, स्कूल, बाजार हर जगे हम शकल नजर आते हैं यहां पर वर्तमान में करीब 350 जुडवा जोड़े रहते हैं जिनमें नवजात सिशू से लेकर 65 साल के बुजुर्ग तक शामिल हैं एक अनुमान के अनुसार भारत में प्रती एक हजार बच्चों में चार जुड़मा बच्चे पैदा होते हैं कोड़ेन ही में एक हजार पर यह आंकड़ा 45 है यह ओसत समूचे विश्व में दूसरे नमबर पर है परन्तु एशिया में यह पहले नमबर पर आता है अपनी इसी खुबी के चलते कोड़ेन ही विश्व इस्तर पर प्रिशित्व हो चुका है विश्व के अधिकतर बड़े मीडिया हाउस यहां की स्टोरी को कवर कर चुके हैं विदेशों के कई वैग्याने समय समय पर यहां शोध करने आते हैं भारत सरकार ने भी एक इस्थानिय डॉक्टर क्रिश्नन स्रीबाजू को इसके अधियन के लिए नियुक्त कर रखा है एक ही गाउं में इतने ज़्यादा जुड़वा होने से लोगों को परिशानी का सामना भी करना पड़ता है खासकर स्कूल में यहां की सिक्षकों का बच्चों में भेद कर पाना मुश्किल हो जाता है दूसरी सबसे बड़ी समझ से आती है नब विवाहिद जोड़ों को जिनको कुछ दिन तक तो यही समझ में नहीं आता कि उनका जीवन साती कौन सा है एक और बिसेश बात यह है कि यदि इन जुड़वा बच्चों में कोई बीमार हो जाता है तो दूसरा भी अवश्य बीमार होता है इसलिए एक बच्चे के बीमार होने पर डॉक्टर दोनों बच्चों को दवाई देने को कहते हैं अब इस गाओं में दो के बाद तीन बच्चे भी एक साथ पैदा होने लगे हैं बीते तीन सालों में ऐसे तीन केस हो चुके हैं इस जगे इतने अधिक जुड़वा पैदा होने के पीछे क्या कारण है यह अभी भी अग्यात है पहले डॉक्टरों ने यह तरक दिया था कि यह सब खानपान के कारण है लेकिन इस इलाके के लोगों का खानपान के अन्य इलागों के समान ही है इसलिए इस तरक को खारिज कर दिया गया इसके अलावा डॉक्टर अभी तक कोई दूसरा कारण नहीं ढूर पाए हैं अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूले हमारे इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए वीडियो के नीचे दिये सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें